Good morning everyone. आज हम ICB two three Hindi entire इसके लिए इंफॉर्मेशन लेने वाले हैं कि हमें कौन कौन सी बातों पे ध्यान देना है। तो स्टार्ट करते हैं। आज हम ICB two three Hindi entire का लेक्चर सो इसमें हम सबसे पहले ये हिस्सा देखने वाले हैं कि कौन कौन सा जो लेसन है वो एग्ज़ाम में नहीं आने वाला है। तो स्टार्ट करने से पहले दो मिनट। ओके सो ये वो चीज़ है जिसके बारे में मैंने आपसे ज़िक्र किया था कि कौन कौन सा लेसन है जो इस साल एग्ज़ाम में नहीं आने वाला है। ये मैंने पहले भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दिया था। पढ़ाते टाइम ने भी हम, पढ़ाते समय भी हमने आपको ये बताया था कि कौन कौन से लेसन हैं जो इस साल ओमिट हुए हैं, जिसमें कि ये कुछ छह टॉपिक हैं जो इस साल एग्ज़ाम में नहीं आने वाले हैं। पहली इकाई से चार लेसन है और दूसरी इकाई से दो लेसन है। तो चार लेसन में सबसे पहला जो लेसन है वो है लक्ष्मी, जो कि पेज नंबर तीन से आठ तक है। उतना ही पेज नहीं पढ़ना है, बाकी इसमें जो एक्स्ट्रा पेजेस हैं यानी कि नाइन टेन जो भी पेज है जहाँ पर आपका ग्रामर है या राइटिंग स्किल के टॉपिक हैं, वो आपको ओमिट नहीं है, वो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, चाहे वो कोई भी लेसन के पीछे हो, यानी कि ओमिटेड लेसन के पीछे हो या न ओमिटेड लेसन के पीछे हो, वो सारे के सारे ग्रामर राइटिंग स्किल आपको एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं। So Lakshmi page number three to eight नहीं आएगा। गोवा जैसा मैंने देखा पेज नंबर एटीन टू ट्वेंटी नहीं आएगा। लेसन नंबर सेवन खुला आकाश, ये पूरक पठन था। पेज नंबर ट्वेंटी सेवन से थ्री ज़ीरो थर्टी तक पेज नंबर नहीं आएगा। अगला है पोयम नंबर इलेवन कृषक गान, जो पेज नंबर फोर्टी नाइन से फाइव ज़ीरो फिफ्टी तक है, वो नहीं आने वाला है। ये पहली इकाई का पोर्शन था। दूसरी इकाई में से लेसन नंबर थ्री है श्रम साधना, जो पेज नंबर फिफ्टी एट से सिक्सटी थ्री पर है, वो नहीं पढ़ना है आपको। एंड लास्ट है पोयम नंबर एट, अपनी गंध नहीं बेचूँगा, पेज नंबर 80 से 81 तक आपको नहीं पढ़ना है। नीचे भी सूचना के तौर पे दिया गया है कि इन सारे पाठों को आपको नहीं पढ़ना है, यानी कि एग्ज़ाम में नहीं आने वाले हैं। लेकिन इस पाठ के पीछे जो भाषा बिंदु या उपयोजित लेखन या फिर अनसीन पैसेज या ग्रामर से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं वो एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं, तो वो आपको पढ़ना है, तैयार करना है। हमने एक टेक्स्ट बुक भी आपको फॉरवर्ड किया था जिसमें जो जो पेज नहीं पढ़ना है उस पर क्रॉस करके भेजा था, और ये भी एक पेपर है जिसमें आपको वापस से इंफॉर्मेशन दिया जा रहा है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं।
या नोट डाउन भी कर सकते हैं। वैसे ये याद करने वाली चीज है, आपको हमेशा याद रखना है, क्योंकि कई बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं जब वो प्रैक्टिस पेपर करते हैं तो वहाँ पर भी उन्हें कभी-कभी इसमें से कोई क्वेश्चन या कोई पैसेज मिल जाता है तो वहाँ पर उन्हें लगता है कि ये भी पढ़ना है, ठीक है। सो वो लास्ट ईयर के पेपर अगर आप सॉल्व कर रहे होंगे सो आपको ये लेसन मिल सकते हैं। सो प्लीज इसे इग्नोर कीजिएगा। इस साल आपको ये छह टॉपिक नहीं पढ़ने हैं तो नहीं पढ़ने हैं, ओके। चलिए प्रेजेंटेशन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर अगर आपको कुछ पूछना है तो आप हमसे कोऑर्डिनेट कर सकते हैं, ओके। सो now start. आपको क्या-क्या चीजें ध्यान देनी है, सबसे पहली चीज जो है मैं उसका जिक्र यहाँ पर करूँगी और वो है आपका पेपर प्रेजेंटेशन। क्या हो जाता है आईसीबी 2 और 3 में, सबसे बड़ा रीजन आईसीबी 2 3 में पहुँचने का यही होता है कि हमारा पेपर इनकम्प्लीट रहता है, हमारा पेपर पूरा नहीं होता है, जिसकी वजह से आपका मार्क्स कम हो जाता है और आप यहाँ पर पहुँच जाते हैं। लेकिन कोई बात नहीं, अभी भी इतनी देर नहीं हुई है, निराश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है। सो, आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट जो चीज है वो है टाइम मैनेजमेंट एंड अंक विभाजन, यानी कि मार्क्स डिवाइडेशन जो है उसके बारे में आपको मैं पहले बता रही हूँ। ये आप प्लीज लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए, because अगर आप टाइम मैनेजमेंट को फॉलो कर लेते हैं तो आपको किसी भी चीज की तकलीफ नहीं होती है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारी यही है कि हम जब लिखना शुरू करते हैं तो भूल जाते हैं कि हमें समय पे भी ध्यान देना है। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर एक टेबल बनाया गया है जो पाँच विभाग में बांटा गया है, यानी कि आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो पाँच हिस्से में डिवाइड होता है, जिसमें सबसे पहला हिस्सा जो है वो है आप लोगों का लेसन सेक्शन, जिसे हम गद्य खंड कहते हैं। इसके लिए आपको 20 मार्क्स दिया गया है और अगर मैं टाइम लिमिटेशन की बात करूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर 40 मिनट इनफ है आपका पेपर अच्छे से लिखने के लिए। दूसरा हिस्सा आता है आपका पोएम सेक्शन, और पोएम सेक्शन आपको आता है एग्जाम में 12 अंक के लिए, यानी कि 12 मार्क्स के लिए, जिसके लिए अगर मैं टाइम की बात करूँ तो 20 मिनट मुझे लगता है बहुत ज्यादा अच्छा समय है, आप इजीली इतने में लिख सकते हैं। तीसरा विभाग आता है आपका पूरक पठन, जो कि 8 अंकों के लिए है, और इसके लिए अगर मुझे आप समय कहें तो मुझे ऐसा लगता है कि 15 मिनट समय इनफ है। फिर आता है आपका अगला हिस्सा जो कि है grammar, very important for you. ये बहुत अच्छी चीज है, यहाँ पर पूरे मार्क्स आपको मिल सकते हैं, बट थोड़ी सी मेहनत की जरूरत है।
सो मैं आपको बताऊँगी आपको करना क्या है, लेकिन उससे पहले चौदह अंकों के लिए और छह नंबर विकल्प अंक, यानी कि टोटल यहाँ पर जितने भी ग्रामर हैं वो आप लोगों को 20 नंबर के लिए आने वाले हैं। तो 20 नंबर का जो ग्रामर है आपको पूरा ही अटेंड करना है, जिसमें से आपको सिर्फ 14 अंक मिलेंगे, यानी कि छह जो है वो आपका ऑप्शन है, यानी कि ऑप्शनल क्वेश्चन में चला जाता है। इसके लिए अगर मैं समय की बात करूँ तो 30 मिनट का समय बहुत ज्यादा समय है, आपको इससे कम ही समय लगेगा, लेकिन फिर भी अप्रोक्सली मैंने 30 मिनट का समय यहाँ पर आपके लिए चूज किया है। अगला आता है आपका राइटिंग स्किल सेक्शन, जिसके लिए अगर मैं टाइम की बात करूँ तो अप्रोक्स वन आवर यानी कि 55 मिनट का समय मुझे लगता है कि आपको लगना चाहिए, जिसकी में आपका अच्छे से पेपर पूरा हो जाए। सो टोटल टाइमिंग आता है आपका 160 मिनट, जिसमें आपका तीन घंटा यानी कि 180 मिनट्स का आपका जो पेपर है उसमें मैंने आपको 160 मिनट का टाइम मैनेजमेंट करके दिया है, यानी कि स्टिल आपके पास अभी 15 से 20 मिनट का समय बचता है। उसका यूटिलाइज आप कैसे करेंगे, आपको पेपर प्रेजेंटेशन पे ध्यान देना है, आपने जो भी हाईलाइट नहीं किया है, जो भी स्पेशल डेज हैं या जो भी नाम है आप उसे अंडरलाइन कर सकते हैं, कृतियाँ अच्छे से बना सकते हैं, पेपर को एक बार रिवाइज कर सकते हैं और कोशिश कीजिए कि आपका पेपर तीन घंटे के अंदर पूरा का पूरा हो जाए। यहाँ पर ये टाइम मैनेजमेंट मैंने मेरे अनुसार दिया है जो मुझे लगता है। कई ऐसी चीजें हैं जहाँ पर आपको समय ज्यादा भी लगेगा और कम भी हो सकता है। ICB टू थ्री के लिए जो वेरी इंपॉर्टेंट चीज है, मुझे ऐसा लगता है कि लेसन सेक्शन बहुत अच्छा स्कोरिंग है आपके लिए। पूरक पठन आप यहाँ पर अच्छे से फोकस कर सकते हैं। ग्रामर में आपको जितनी शक्ति है आप उतना ज्यादा यहाँ पर अपना दिमाग लगाइए और प्रेजेंट कीजिए। और इन सबसे बढ़कर है जहाँ पर आप अच्छे से नंबर खींच सकते हैं वो है आपका राइटिंग स्किल सेक्शन। यहाँ पर आपके पास बहुत मौके हैं, आप अगर लिखते हैं तो आपको मार्क्स मिलना ही मिलना है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आपका पेपर प्रेजेंटेशन एक बार। उससे पहले ये बता दूँ कि आपको सबसे पहली कोशिश जो है वो यही करनी है कि आपका पेपर हर परिस्थिति में, हर हालत में एटलीस्ट पूरा हो, क्योंकि जब पेपर पूरा होता है तब आपको बहुत अच्छे मार्क्स दिखते ही हैं। लेकिन अगर आप पेपर ही पूरा नहीं करेंगे तो आपको मार्क्स कैसे मिलेंगे। एक और विशेष चीज जो कि अधिकतर मैंने नोटिस किया है ICB टू थ्री के लिए कि बच्चे यहाँ पर अपने पेपर का सीक्वेंस भी बिगाड़ देते हैं।
मतलब क्वेश्चन नंबर टू पहले लिखेंगे, क्वेश्चन नंबर फाइव पहले लिख देंगे, क्वेश्चन नंबर वन बाद में लिखेंगे। या कई बच्चे तो यहाँ तक कर देते हैं कि कृतियाँ पहले सारी लिख लेते हैं और बाद में सभी का स्वमत एक साथ लिखते हैं। ये सारे के सारे तरीके गलत हैं। इस तरीके से अगर आप लिखेंगे तो आपके मार्क्स पे असर दिखता है। सो प्लीज आप अपने पेपर को सीक्वेंस में लिखें, अच्छे से लिखें, लाइन से लिखें। क्वेश्चन नंबर वन का अ अगर खत्म होता है तो आ दूसरे पेज पे शुरू करें, आ खत्म होता है तो ई तीसरे पेज पे शुरू करें, एक के नीचे दूसरा क्वेश्चन नंबर शुरू ना करें। सो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि आपको कैसे पेपर लिखना है और कहाँ कहाँ पर आपको ध्यान देना है। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको बता दूँ कि 20 अंक के लिए आपको तीन, सॉरी, 80 अंक के लिए आपको तीन घंटे का समय है, जिसमें लेसन आपको यानी कि पूरे के पूरे जो पाठ हमने पढ़े हैं प्रथम व द्वितीय इकाई में, वो 20 अंकों के लिए पूछा जाएगा, जिसमें दो सीन पैसेज होते हैं और एक अनसीन पैसेज होता है। जो सीन पैसेज होता है वो आठ-आठ अंकों के लिए होता है और जो अनसीन होता है वो चार अंक के लिए होता है। यहाँ पर आपको अ, आ, ई इस तरीके से तीन भाग में क्वेश्चन नंबर वन डिवाइड किया गया है, जिसमें आप लोगों को आठ, आठ और चार अंक के प्रश्न पूछे जाएँगे। इन तीनों चीज में आपको स्वमत कंपलसरी पूछा जाएगा। टोटल छह अंक का आपका स्वमत होता है। तो अगर आप स्वमत छोड़ देते हैं तो आप सीधे-सीधे छह नंबर का नुकसान करते हैं। लेकिन गलत सही जो भी आपको समझ में आ रहा है, वो टॉपिक से रिलेटेड, वो लाइन से रिलेटेड या लेसन से रिलेटेड भी अगर आपको उसमें से कुछ भी समझ में आ रहा है और आप लिखते हैं, अगर आपने आठ लाइन भी लिखा है जिसमें से आपका सिर्फ कुछ ही हिस्सा अच्छा है और बाकी आपने पकाया है, तो भी आप लोगों को वहाँ पर आधा अंक अगर मिल जाता है तो आपका बेनिफिट ही है। लेकिन अगर आप पेपर छोड़ देते हैं तो आप सीधे-सीधे वो दो नंबर को नकार देते हैं कि हमें चाहिए ही नहीं। जब आप कोशिश ही नहीं करेंगे तो आपको नंबर कहाँ से मिलेगा? इसलिए कोशिश करना बहुत जरूरी है। सो पेपर आपको पूरा करना है। बीस नंबर में अगर आप गलती भी करते हैं तो मान लीजिए आपने पांच नंबर की गलती की, फिर भी आपको पंद्रह नंबर यहाँ पर कवर अप हो सकता है, क्योंकि लेसन बहुत ही आसान है, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती है, क्योंकि जो उसके प्रश्न होते हैं उसके आंसर आपके पैसेज में ही है और आपको वहीं से ढूंढ के लिखना है, कॉपी करना है देखा जाए तो, तो आप वहाँ पर वो भी देख सकते हैं। इनके अलावा अगर आप आगे बढ़ें तो आप लोगों को यहाँ पर मिलेगा बेसिक ग्रामर। उस बेसिक ग्रामर में आप लोगों को वही सारे बेसिक ग्रामर आते हैं जो आपने इतने सालों से पढ़े हैं, यानी कि सातवीं में, आठवीं में, नौवीं में भी आपने वो सब देखे हैं।
तो ये वही सारे ग्रामर हैं जो हमने पढ़े हैं, आप देख सकते हैं, जैसे कि शब्द संपदा यानी कि बेसिक ग्रामर है, जिसमें अनेकार्थी शब्द, शब्द युग्म, समानार्थी, पर्यायवाची शब्द, विलोम, उपसर्ग, प्रत्यय, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, कठिन शब्दों के अर्थ, लिंग, वचन, विराम चिन्ह, कृदंत, तद्धित, तत्सम, तद्भव, विदेशी शब्द, ऐसे शब्द पूछे जाते हैं। मैं आपको बता दूँ, ये जो सारे के सारे बेसिक ग्रामर पूछे जाते हैं, इनमें वही सारे ग्रामर हैं जो आपने पहले पढ़े हुए हैं, आपको पता है। और कई बार तो ऐसे ग्रामर के क्वेश्चन होते हैं जिनका आंसर आपके पैसेज में ही होता है और वहाँ से ढूंढ के आपको लिखना होता है। तो इतना भी मुश्किल नहीं है जितना आप उसे समझते हैं और छोड़ देते हैं। क्या हो जाता है जब हमारा प्रेजेंटेशन अच्छा नहीं होता तो मार्क्स पे असर दिखता है, और आपके साथ में एक्चुअली वही होता है कि हम इसकी प्रैक्टिस ज़्यादा करते नहीं हैं और बाद में जब लिखना शुरू नहीं करते हैं, ओरली पढ़ना शुरू करते हैं, तो हमें लगता है कि हमें सब आ गया। लेकिन जब हम लिखने लगते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि यार ये स्पेलिंग मुझे आती नहीं है। इसीलिए हमें बहुत ज़रूरी एक प्रैक्टिस है, वो है लिख कर पढ़ने वाला, वो हमेशा ध्यान देना है। सो, आप लोग जितना ज़्यादा इस पे ध्यान देंगे उतना ज़्यादा आपको एग्जाम में बेनिफिट होना ही है। सो, इसके बाद आता है आपका स्वमत। स्वमत भी आप पैसेज से ही रिलेटेड बना सकते हैं, सोच के लिख सकते हैं, क्योंकि अगर आप पैसेज की बात करें तो आप देख सकते हैं बिल्कुल ऐसा ही आप लोगों का क्वेश्चन होता है। बस आपको क्वेश्चन नंबर प्रॉपर डालना होता है, आकृति जो है जैसी बोली है बिल्कुल वैसी बनाइए, पहले मटेरियल लिखिए उसके बाद आकृति बनाइए, आकृति पेन से बनाइए, प्रेजेंटेशन के लिए एक एक लाइन छोड़ के दूसरी कृति बनाइएगा ताकि आपका पेपर अच्छे से नजर आए। देखकर लिखने में भी गलती ना हो, इसका जरा ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर स्पेशली मैं मेंशन करना चाहूंगी, ये लेसन हालांकि नहीं है एग्जाम में, लेकिन फिर भी मैं आपको टाइप्स बता रही हूँ। तो जैसे कि अगर आप देखें तो कहा गया है कि दो प्रश्न तैयार कीजिए, ठीक है, जिसके उत्तर निम्नलिखित शब्द हों। मतलब आपको ऐसा प्रश्न बनाना है जिसका आंसर ये दो शब्द होना चाहिए, न कि ये कहा गया है कि आप दो ऐसा प्रश्न बनाइए जिसमें ये शब्द हो। यहाँ पर मैंने देखा है कि आप लोग ये गलती करते हैं और ये बहुत ही सिली मिस्टेक है देखा जाए तो। हालांकि इसका आंसर आपको आपके पैसेज में ही मिल रहा है, अगर आप देखें तो सामने ही ब्लिंक हो रहा है, स्क्रीन पर ही आपके आ रहा है। तो हमने क्वेश्चन बना दिया कि भाई रोगन का मतलब आंसर में कैसे हम लाएंगे रोगन, तो रमजानी ने गाय को आराम मिलने के लिए क्या दिया था, रोगन दिया था। अब आया रहमान के ऊपर, सो लक्ष्मी को किसने डंडे मारे थे, रहमान ने मारे थे। हालांकि ये लेसन एग्जाम में नहीं है इसलिए आप इसे नहीं देखें, चलेगा, मैं सिर्फ आपको बता रही हूँ टाइप्स।
कि क्वेश्चन कैसे टाइप में आएँगे, ठीक है। इनके अलावा आपको और भी छोटे-छोटे ग्रामर आ सकते हैं जिनमें सीक्वेंस में लगाने के लिए कह सकते हैं, कारण कह सकते हैं, समझ कर लिखिए, सत्य असत्य कह सकते हैं। अच्छा, सत्य असत्य में भी हम बहुत शॉर्टकट मार लेते हैं। हमें कहा जाता है कि सत्य असत्य पहचान कर लिखिए या गलत को सही करके लिखिए, तो कई बच्चे सिर्फ सत्य असत्य लिख के ही छोड़ देते हैं, वो गलत होता है। आपको उसे बाकायदा मेंशन करना है सेंटेंस में कि ये शब्द अगर असत्य है तो इसका सही लाइन क्या है, तो इस तरीके से आपको वो लिखना होता है। वचन बदलने के लिए अगर आप देखें तो ये आपके टेक्सचुअल ही क्वेश्चन दिए हैं, आपको इसका आंसर आपके पैसेज में ही मिल रहा है, ठीक है। तो आपको ये थोड़ा सा दिमाग लगा के लिखना जरूरी है। इसके बाद आता है आपका स्वमत। स्वमत के लिए कहूंगी कि अगर आपको लगता है कि आपको अभी स्वमत नहीं आता है, आपको सोचने में टाइम जाएगा तो जाएगा, तो आप क्या कीजिए, आप वहां पर हेडिंग या क्वेश्चन नंबर डाल दीजिए और वहां पर वो छोड़ दीजिए जगह, और क्वेश्चन नंबर वन का आ आप दूसरे पेज पे शुरू कीजिए। कैसे है कि अगर आपने यहाँ पर जगह छोड़ा भी है तो आप बाद में जितना चाहे उतना यहाँ पर आराम से लिख सकते हैं, कोई टेंशन नहीं कि लाइन छोटी पड़ गई, जगह कम पड़ गया। वैसे भी स्वमत हम क्वेश्चन के अंत में ही लिखते हैं, यानी कि पहले हम कृति करते हैं, फिर ग्रामर करते हैं एंड then हम करते हैं स्वमत। सो क्वेश्चन नंबर वन का अ आपका यहाँ पर खत्म हो जाएगा, तो आप दूसरे पेज पे क्वेश्चन नंबर वन का आ शुरू करेंगे। सेम उसमें भी आपको वही सीक्वेंस अपनाना है, वही चीजें अपनानी है। फिर आता है क्वेश्चन नंबर वन का ई, जो कि अनसीन पैसेज है, वहां पर दो नंबर की कृति है और दो नंबर का स्वमत है। आप जगह छोड़ रहे हैं, ये जगह छोड़ के भूल मत जाइएगा, समझ में आया? आपको ये भरना है और लिखना है, सोच समझ के लिखो, समय लगा के लिखो, लेकिन लिखो जरूर। दो ही लाइन लिखो, तीन ही लाइन लिखो, लेकिन लिखो, छोड़ो मत। जगह खाली छोड़ने से जो इम्प्रेशन जाता है वो बहुत खराब जाता है, लेकिन अगर आप लिखते हैं, अच्छे से कोशिश करते हैं, तो आपका प्रेजेंटेशन, आपकी कोशिश रंग लाती है। तो प्लीज आप पेपर छोड़ने की गलती तो मत कीजिएगा। यहाँ पर आपको खास दिक्कत नहीं आती है, आपको दिक्कत आती है पोयम सेक्शन में, क्योंकि वहां पर कविता के शब्द अलग होते हैं, कविता का भाव अलग होता है। इसके लिए स्पेशली कहूंगी आप जितना ज्यादा हो सके पेपर सेट जो भी आपके पास हैं लास्ट ईयर के, या सेमी वन, सेमी टू या प्रीलियम के जितने भी सेट आपके पास हैं, स्कूल के सेट जो आपके पास हैं, आप उनमें से इनकी जो कृतियां हैं, जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, उन्हें दो तीन बार अगर आप देख देख के सॉल्व करते हैं, बिना देखे सॉल्व करते हैं, तो भी आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है। सो पोएम सेक्शन के लिए मैं स्पेशली वही कहूंगी। यहाँ पर अगर आपको पढ़ना है बहुत ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है तो वो है बरसही जलद और गिरधर नागर में, क्योंकि ये दोनों कविता बहुत टफ मानी जाती है। हालाँकि ये समझने के लिए आसान है बट इनकी वर्डिंग थोड़ी सी डिफिकल्ट है, तो आप इस पे जरा ध्यान दीजिएगा। इनके अलावा भारत महिमा और लास्ट पोयम है समता की ओर, उस पे भी ध्यान दीजिएगा। इसका विभाजन सेम चीज है, दो नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा, दो नंबर की बेसिक ग्रामर और दो नंबर के लिए सरल भावार्थ। यहाँ भी आपको दो पैसेज है, दोनों ही सीन है यानी कि टेक्सचुअल ही है, क्वेश्चन नंबर टू का अ और क्वेश्चन नंबर टू का आ। फिर आता है आपका पूरक पठन। अब ये जो पूरक पठन है इसके बारे में मैं आपको बोलना चाहूंगी कि जो पूरक पठन है वो बहुत ही आसान है। आप लोग अगर उसे एक बार भी ढंग से पढ़ेंगे तो आपका बहुत अच्छा सा प्रैक्टिस हो जाता है। पूरक पठन में एक चीज है कि यहाँ पर दो पैसेज आते हैं चार चार अंकों के लिए। एक पैसेज जो है वो लेसन सेक्शन से रिलेटेड होता है और जो दूसरा पैसेज होता है वो पोयम से रिलेटेड होता है। मतलब जो मन है, जो हम धरती की संतति, ये जो कविताएं हैं यह भी पूरक पठन है। तो एक पैसेज इनसे आएगा और एक पैसेज जो है वो लेसन सेक्शन से आता है। यहाँ पर दो नंबर की कृतियां होती हैं और दो नंबर का आपको स्वमत आता है। तो यहाँ पर आप आराम से चार में से तीन, साढ़े तीन ले सकते हैं, क्योंकि जो ये लेसन है ये बहुत ही इजी होते हैं। यहाँ पे जो क्वेश्चन होते हैं उनके आंसर भी इजीली आपको सामने से दिख जाते हैं, बट बिना प्रैक्टिस के आपको कुछ भी नहीं दिखेगा। कहने का मतलब यही है कि जिनकी प्रैक्टिस होगी उनके लिए ये पेपर आसान होता है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्वेश्चन नंबर तीन जो है वो आता है पूरक पठन का अ और आ करके। फिर आता है आपका ग्रामर सेक्शन। ग्रामर के लिए कहूंगी कि यहाँ पर आपको विशेष ध्यान देना है, क्योंकि ग्रामर में आपकी भर भर के गलतियां होती हैं और वो भी सिली मिस्टेक की वजह से आपके मार्क्स बहुत ज्यादा कट हो जाते हैं। तो कौन-कौन सी चीजों पे ध्यान देना है मैं वो भी आपको बता रही हूँ। जैसे कि यहाँ पर ये शुरू हो रहा है आपका ग्रामर। 14 मार्क्स के लिए आपको अगर ग्रामर पूछा है, जिसमें 6 नंबर का आपके पास एक्स्ट्रा भी है, मतलब बैकअप भी है। अगर इनमें से कुछ आपको नहीं आता है तो आपके पास कुछ और भी है ऑप्शन, तो आप उन्हें भी अटेंड करेंगे। सबसे पहले तो ये है कि ग्रामर में क्वेश्चन और ऑप्शन क्वेश्चन दोनों अटेंड कीजिएगा आप। ग्रामर में क्वेश्चन आंसर विद प्रेजेंटेशन लिखिएगा और हर एक ग्रामर का क्वेश्चन होने के बाद एक लाइन लीव कीजिएगा और फिर दूसरी लाइन में लिखिएगा, ठीक है। जो ग्रामर आपको नहीं आता है आप फिलहाल उसके लिए जगह छोड़ते चलिएगा और सारा होने के बाद आप वापस से अपने ग्रामर के उन क्वेश्चन पे जाइएगा जो आपने छोड़ा हुआ है, उन्हें समझिए, टटोलिए और कोशिश कीजिए सॉल्व करने की।
तो यहाँ पर सबसे पहला आता है आप लोगों को संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण। तो इनके आपको प्रकार भी पहचानने होते हैं। यहाँ पर आपके पास दो क्वेश्चन होते हैं, सॉरी एक अंक के लिए आता है आपको एक सव्य और एक अव्यय, तो दोनों को मिला के दो अंक हो जाते हैं। सव्य से एक ही पूछा जाएगा सेंटेंस में, उसमें आपको एक शब्द दिया जाएगा और कहा जाएगा कि पहचानिए यह कौन सा शब्द भेद है। तो जिसमें संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण कौन सा है आपको पहचानना है। फिर आता है आपका अव्यय वाक्य प्रयोग करने के लिए। यहाँ पर आपको शब्द पे सेंटेंस बनाना है। कोशिश कीजिए सेंटेंस छोटा बनाएं, स्पेलिंग मिस्टेक ना हो, जो भी नाम का चुनाव करो सिंपल सोबर करो और उसे जहां भी वो शब्द आए उस सेंटेंस में उसे अंडरलाइन जरूर कीजिएगा। कोशिश हमेशा यही कीजिए कि जो भी आप सेंटेंस बनाएं वो बड़ा ना बनाएं, क्योंकि जितना बड़ा सेंटेंस बनाएंगे उतनी ज्यादा आपकी गलतियां होती हैं। तो आप छोटा सेंटेंस बनाने की कोशिश कीजिएगा। फिर आता है आपका संधि। संधि में आपको दो क्वेश्चन दिए जाते हैं, जैसे कि इसका मैं एग्जाम्पल भी आपको दिखाऊंगी। तो आपको दो, दोनों ही अटेंड करना है, जो भी आपको समझ में आता है आपको वो लिखना है। सहायक में भी दो क्वेश्चन है, दो में से एक करना है, आप दोनों कीजिएगा। प्रेरणार्थक में भी दो हैं, दोनों में से एक करना है, आप दोनों ही कीजिएगा। यहाँ पर आपको टेबल बनाना कंपलसरी है, संधि में भी टेबल बनाना कंपलसरी है। फिर आता है मुहावरा। मुहावरा भी दो प्रकार का है, आप दोनों ही अटेंड कर सकते हैं, लेकिन सेकंड वाला ज्यादा इजी है तो आप उस पर ज्यादा फोकस कीजिएगा। कारक पहचान कर उसका भेद लिखना है, तो सिर्फ कारक शब्द नहीं पहचानना है, उसका टाइप भी आपको फाइंड आउट करना है। यहाँ भी आपके पास दो क्वेश्चन है, दो में से कोई एक करना है, आप दोनों कीजिएगा। विराम चिन्ह, जिनकी टेक्स्ट बुक रीडिंग अच्छी होगी उनको विराम चिन्ह में दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ भी दो क्वेश्चन है और एक आपको सॉल्व करना है, तो आप दोनों ही कर सकते हैं। तीन में से दो वाक्यों का काल परिवर्तन करना है, तो यहाँ पर क्वेश्चन नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा, लेकिन आप तीनों ही काल परिवर्तन कीजिएगा। वाक्य भेद दो प्रकार से हैं, रचना और अर्थ के अनुसार। रचना में सिर्फ पहचानना है, जिसमें सरल संयुक्त मिश्र पहचानने के लिए पूछा जाएगा, और अर्थ के अनुसार परिवर्तन में आपको छह प्रकार जो हैं वो पूछे जाएंगे। <coughs> इनके अलावा वाक्य शुद्ध करना है, जिसमें आपको चार घटक होंगे, प्रत्येक के लिए आधे अंक देंगे। कहने का मतलब है कि दो सेंटेंस आपको यहाँ पर जो होंगे उसमें दो या दो से ज्यादा गलतियां होती हैं, उन्हें सुधार कर लिखना होता है। तो जब आप अपना क्वेश्चन अटेंड करेंगे ग्रामर का, तो आपको बिल्कुल ऐसा ही अटेंड करना है, क्वेश्चन आंसर विद प्रेजेंटेशन। देख सकते हैं अंडरलाइन कैसे किया गया है। संधि के लिए स्पेशली कहूंगी कि भाई बहुत प्रॉब्लम होती है, तो अगर आप नोटिस करें तो संधि पहचानना काफी आसान है। तो आप जो सेकंड वाला टाइप होता है, वहाँ पर आप आधा नंबर इजीली पा सकते हैं, क्योंकि सम प्लस तोष तो प्लस के पहले आधा म आ गया है, जब आधा म आ गया है तो यह व्यंजन संधि है। तो यहाँ पर आधा नंबर आपका क्लियर हो जाता है। और इसका शॉर्टकट भी हमने आपको बताया है कि जहाँ पर सम रहेगा वहाँ पर म की जगह पे आपको अंकी बिंदी लगानी है, बस। तो आपका आंसर निकल जाएगा संतोष। इसके अलावा संधि के लिए अगर आपको संधि समझ में नहीं आती है, उसके सूत्र याद नहीं होते हैं, बहुत मेहनत करने के बाद भी कुछ समझ में नहीं आता, सब बाउंस चला जाता है, तो बेस्ट तरीका है कि टेक्स्ट बुक में जितने भी संधि के क्वेश्चन दिए गए हैं, आपने देखा होगा कि आपके टेक्स्ट बुक में लेसन के पीछे संधि का तीन क्वेश्चन दिया गया है, जिसमें आपको संधि पहचानना, संधि विच्छेद करना और ऐसे करके दो पूरा टेबल बना के दिया है। तो अगर आप उनको ही तीन से चार बार लिखकर अच्छे से प्रैक्टिस कर लेंगे, उतना ही रट्टा मार लेंगे, लर्न कर लेंगे, तो भी आपका संधि तैयार हो जाएगा। और अगर आपको लगता है कि नहीं कुछ होने वाला है तो आप इसे जितना आपको समझे उतना कीजिए और आगे बढ़ जाइएगा। एक ही जगह पे समय मत खराब कीजिएगा। सहायक में आप लोगों को दो सेंटेंस है, आप दोनों ही कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको कहा है कि सहायक क्रिया पहचान कर मूल रूप भी लिखना है। यहाँ पर आपके आधा नंबर कम हो जाते हैं because कई बच्चे ऐसे हैं जो मूल रूप लिखते ही नहीं हैं। हमेशा सेंटेंस के अंत में सहायक क्रिया होगा, उसका मूल रूप लिखें, डैश करके सहायक क्रिया लिखें, तब तो आपको एक नंबर पूरा मिल जाएगा। यहाँ पर आपका आता है प्रेरणार्थक। प्रेरणार्थक में टेबल जरूर बनाइएगा और टेबल पे हेडिंग लिखिएगा, प्रथम प्रेरणार्थक रूप, द्वितीय प्रेरणार्थक रूप। अगर स्पेलिंग नहीं आती तो क्वेश्चन पेपर में है, वहाँ से कॉपी करके लिखिएगा, बट गलत मत कीजिएगा। यहाँ पर आपके पास बहुत ही इजी ऑप्शन है और काफी आसान है प्रेरणार्थक। तो आप चाहें तो अपनी ही टेक्स्ट बुक में जो एक पूरा पूरा का पूरा प्रेरणार्थक का 12-15 कुछ क्वेश्चन है, आप अगर उसको अच्छे से लर्न कर लेंगे तो आपका प्रेरणार्थक एक नंबर पक्का हो जाएगा। आपको सारे वही ग्रामर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं जो आपके टेक्स्ट बुक में लेसन्स के पीछे हैं, तो 90% ग्रामर तो आपको वहीं से मिल जा रहा है। तो अगर आप उनको ही अच्छे से दो तीन बार, तीन चार बार अच्छे से लर्न कर लें, read and write, read and write करेंगे तो आपका अच्छा ग्रामर प्रिपेयर हो जाएगा। ग्रामर इतना भी मुश्किल नहीं है जितना आप समझते हैं, थोड़ी सी मेहनत और रंग जरूर आता है। फिर आता है आपका मुहावरे। मुहावरे में फर्स्ट वन ज्यादा बच्चों को तकलीफ होती है, बट सेकंड वन में बिल्कुल तकलीफ नहीं होती है। बट यहाँ एक छोटी सी चीज है, कई बार क्या करते हैं आप लोग सिर्फ मुहावरा लिख देते हैं आंसर में कि हाथ फेरना, गलत है, ऐसा नहीं लिखना है। आपको वो सेंटेंस के अंदर फॉर्म करना है, तो जो सेंटेंस है पहले वो लिखिए, वहाँ पर थोड़ी बहुत परिवर्तन आप कर सकते हैं, एंड उसके बाद आपको लिखना है मुहावरा, ठीक है।
और उसे अंडरलाइन ज़रूर कीजिएगा। कारक में भी सिर्फ़ कारक शब्द पहचानिए नहीं, कारक के प्रकार भी लिखिएगा कि कौन सा कारक है। फिर आता है विराम चिन्ह। टेक्स्ट बुक की ही लाइन होती है, कई बार वो पैसेज आपको क्वेश्चन में होता ही है, मतलब हमने वो ऑलरेडी पैसेज पूछा है और उसमें से ही कई बार आपको विराम चिन्ह दे दिया जाता है। तो अगर आपने वो लेसन अच्छे से देखा होगा तो आपको तुरंत क्लिक हो जाएगा कि क्या है ये। यहाँ पर अधिकतर विराम चिन्ह वालों में double inverted, single inverted comma या विस्मय आदि चिन्ह वाले प्रश्न पूछे ही जाते हैं। तो इतना याद रखिएगा, अगर कॉमा क्लोज करना है तो विराम चिन्ह के बाद कीजिएगा। उसके बाद आता है आप लोगों का काल परिवर्तन। काल परिवर्तन में क्वेश्चन आंसर विद प्रेजेंटेशन कीजिएगा। अगर क्वेश्चन के लिए समय नहीं है तो आप सीधे लिखिएगा सामान्य भूतकाल और आंसर लिखिएगा। आंसर में जहाँ भी आपने परिवर्तन किया उसे अंडरलाइन जरूर कीजिएगा। सामान्य भूतकाल में था थी थे नहीं आता है, याद रखिएगा। गलती से आप लोग था थी मत लगा दीजिएगा कि भूतकाल है, सामान्य भूतकाल में नहीं आता है। रचना के अनुसार करना है, वहाँ पर क्वेश्चन आंसर होना चाहिए और अगर आप परिवर्तन कर रहे हैं तो आप सिर्फ लिखिएगा आज्ञार्थक वाक्य, then सीधे आंसर। <coughs> वाक्य शुद्ध करने के लिए आपको टेक्स्ट बुक की जरूरत पड़ेगी और ये टेक्सचुअल ही होते हैं। सो, यहाँ पर अगर आप देखें तो बहुत सिली मिस्टेक होती है, कई बार एक ही गलती होती है, कई बार दो और कई बार तीन, इससे ज्यादा गलती आपको एक सेंटेंस में नहीं दिखती और बहुत ही सिली मिस्टेक होती है। अगर आप ठीक से पढ़ेंगे तो आपको वो तुरंत नजर आ जाता है। अब इन सब के अलावा सबसे ज्यादा मेहनत जो है वो करनी है आपको यहाँ पर, वो है आपका राइटिंग स्किल सेक्शन। 26 नंबर का राइटिंग स्किल अगर आपने अच्छे से तैयार किया है, आपने पाँच छह अच्छे से पत्र लेखन कर लिया है, चार पाँच आकलन कर लिया है, आपने पाँच छह कहानी अच्छे से लिख के प्रैक्टिस कर ली है, आपने आठ दस विज्ञापन अच्छे से बना लिए हैं, आपने पाँच छह या हफ्ते में एक दिन दो दिन अगर निबंध की प्रैक्टिस भी की है, तो यकीन मानिए 26 में से 20 नंबर आपको यूँ ही मिल जाएँगे। आपको ज्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी, because पढ़ा हुआ और लिखा हुआ दोनों में आपका जो एक चिरकालीन कहते हैं हम, एक समय कहते हैं कि जब हम लिख के कोई चीज पढ़ते हैं ना तो वो चिरकालीन होती है, लंबे समय तक याद होती है। तो जिन बच्चों ने राइटिंग प्रैक्टिस किया होगा उनको बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी लिखने में, ठीक है। <clears throat> यहाँ पर आपका समय ज्यादा जाता है, तो कोशिश कीजिए कि आप बाकी सारे भाग में अपने समय को बचाएँ और यहाँ पर लगाएँ, ठीक है। पत्र लेखन का फॉर्मेट आपको पता ही है, आप लोगों के लिए स्पेशली कहूँगी कि औपचारिक पत्र ही अटेंड कीजिएगा, वहाँ पर फॉर्मेट इजीली आप कर पाते हैं। उसके बाद आकलन है, बहुत ही आसान है, ऐसा आपको लगता है, लेकिन अगर आप बिना प्रैक्टिस के करेंगे तो आपको कुछ नहीं आएगा। यहाँ पर सीख शीर्षक प्लीज इग्नोर कीजिएगा, ऐसे प्रश्न मत पूछिएगा।
एक एक नंबर के छोटे छोटे प्रश्न पूछिएगा, क्वेश्चन को ट्विस्ट मत कीजिएगा, एक एक लाइन छोड़ के लिखिएगा। अगला आता है वृत्तांत और कहानी में से दो में से कोई एक आप कहानी लिखिएगा। विज्ञापन चित्र बना सकते हैं तो बनाइएगा, वरना इग्नोर कीजिएगा। जो भी लिखेंगे पेन से लिखेंगे, बॉक्स बनाएँगे पेन से बनाएँगे, कृति बनाएँगे पेन से बनाएँगे, पेंसिल का उपयोग कहीं नहीं करेंगे। अंत में आता है आपका निबंध लेखन। निबंध कई बच्चों का छूट जाता है, लेकिन मैं स्पेशली मेंशन करूँगी कि बाकी अगर आप एक दो नंबर का छोड़ते हैं तो छूटने दो, दो नंबर का स्वमत छूटता है तो छूटने दो, लेकिन सात नंबर में निबंध न छूटे इसका ध्यान दीजिएगा। अगर आपने एक पेज भी खींच के लिख लिया तो भी आपको दो, ढाई, तीन नंबर मिल जाता है। तो प्लीज आप निबंध तो बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। और यहीं पर अधिकतर बच्चे जो हैं उनको ICB टू थ्री में पहुँचने का ये सबसे बड़ा कारण मैंने देखा है कि उनका राइटिंग स्किल छूट जाता है, वहाँ पर उनके समय नहीं बचते हैं और उनका मार्क्स रह जाता है। इसीलिए मैंने कहा कि जहाँ पर समय आपको लगता है कि ज़्यादा लग रहा है, आपको नहीं आता है, उसे छोड़ के, जगह छोड़ के आगे बढ़िएगा ताकि आप अपना पेपर टाइम पे पूरा कर पाएँ। अगर आपका निबंध पूरा हो जाता है, आपने डेढ़ पेज, एक पेज भी लिखा और उसके बाद आप फटाफट अपने स्वमत पे जाएँगे, तो जब आप निबंध कहानी लिखते हैं तो आपके पास शब्द ऑलरेडी जमा हो जाते हैं, फिर आप और शब्दों को मिला जुला के स्वमत इजीली अटेंड कर पाते हैं। ठीक है, तो शुरुआत में ज्यादा सोचने में समय न गंवाएँ, जितना आपको आता है पहले वो करें और जो नहीं आता है उसके लिए जगह छोड़ते जाएँ, बाद में उसे जरूर कीजिएगा। एक स्पेशली चीज मैं आपको मेंशन यहाँ पर करना चाहूँगी कि बच्चे कई बार पेपर का सीक्वेंस बिगाड़ते हैं। पहले वो राइटिंग स्किल सोचते हैं हम अटेंड करें, बाद में हम ग्रामर, बाद में लेसन, फिर बाद में पोयम। प्लीज आप लोग ऐसा मत करें, पेपर सीक्वेंस में लिखने की कोशिश करें। यहाँ पर जितना ज्यादा पेपर नीट क्लीन इजी रहेगा उतना आपके मार्क्स के लिए वो अच्छा रहेगा। ठीक है, सो पत्र लेखन में पत्र पाने वाला, लिखने वाला दोनों का ईमेल आईडी लिखिएगा। मैंने आपको पहले भी ये चीज कहा था, वापस कह रही हूँ। <clears throat> कहानी सॉरी आकलन के लिए आप चार की जगह पाँच प्रश्न बनाइएगा, एक एक लाइन छोड़ के बनाइएगा, विराम चिन्हों का उपयोग जरूर कीजिएगा क्योंकि अगर प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं हुआ तो भी मार्क्स नहीं मिलेगा। हिंदी मराठी मिक्स करने की गलती मत कीजिएगा, अधिकतर बच्चे हिंदी मराठी में जो आंसर लिखने की कोशिश करते हैं, आपको लगता है टीचर नहीं पढ़ता, टीचर पढ़ता है, तो प्लीज वो गलती मत कीजिएगा। ठीक है, जितनी प्रैक्टिस हो सके आप कीजिएगा। विराम चिन्ह सॉरी कहानी में आपको सीख और शीर्षक स्पेशली लिखना है, वन लाइन लीव करके। विज्ञापन में आपको छोटा सिंपल सोबर सा बनाना है तो बनाइए, कृति आती है तो ऐड कीजिए, नहीं तो इग्नोर कीजिए। कम से कम आधा पेज आपका आराम से विज्ञापन बने, इतनी आप विज्ञापन की कैपेसिटी रखिएगा। लास्ट आता है आपका निबंध लेखन। निबंध आप डेढ़ पेज तक खींच सकते हैं, आपकी अगर मटेरियल अच्छी है तो।
पेपर बस पूरा होना चाहिए, ठीक है। अब ये तो मैंने आपको बता दिया कि आपको कौन-कौन चीजों पे ध्यान देना है, लेकिन अब आपको जो समय है उसमें क्या करना है, उसमें करना ये है कि आपको जहाँ भी जो भी क्वेश्चन पेपर मिलता है, चाहे वो सेमी वन का हो, चाहे वो सेमी टू का हो, चाहे वो हाफ पोर्शन हो, चाहे वो फुल पोर्शन हो, उन सभी पेपरों में से सबसे पहले आपको उनके जो छोटी-छोटी कृतियाँ हैं उन्हें सॉल्व करना है, ठीक है। टाइम के साथ टाइम रखिए और उसको सॉल्व कीजिए। उसके बाद आप उनके स्वमत को सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, फिर उस पे से ग्रामर सॉल्व करने की कोशिश कीजिए एंड फिर राइटिंग स्किल सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। कहने का मतलब है कि जितना ज़्यादा आप पेपर सेट सॉल्व करेंगे उतना ज़्यादा आपकी तैयारी होगी, क्योंकि जब समय कम होता है तो ज़्यादा बुक पढ़ने की इच्छा भी नहीं होती है। ऐसी परिस्थिति में बुक को देख के भी डर लगने लगता है। तो आप क्वेश्चन पेपर लीजिए, उसे सॉल्व कीजिए। आप चाहें तो अगर आपको लगता है कि मेरा लर्न नहीं है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, पाँच क्वेश्चन पेपर ले लो, पाँच में से दो क्वेश्चन पेपर आप देख देख के सॉल्व करो, ठीक है, उसमें से दो आप बिना देखे सॉल्व करो और एक आप अपनी बाद में प्रैक्टिस के लिए यूज कीजिए। आप चाहें तो इसे अलग-अलग हिस्से में भी डिवाइड कर दीजिए, जैसे कि आप पहले लेसन सेक्शन का ही सारा के सारा कर लीजिए जो आपको इजी लगता है, फिर आप अपना आरआर अच्छे से लर्न कर लें, फिर आप अपना ग्रामर कर सकते हैं, राइटिंग स्किल कर लीजिए, एंड आपको पोएम हमेशा डिफिकल्ट लगता है तो पोएम आप आखिर में कीजिएगा, ठीक है। लेकिन याद रखिएगा मार्क्स के अनुसार आप तैयारी जरूर कीजिएगा। ओवरऑल अगर आप पेपर का प्रैक्टिस करेंगे और अच्छे से अपना टाइम यूटिलाइज करेंगे तो आपका पेपर छूटेगा भी नहीं, पेपर टाइम पे भी पूरा होगा। सो प्लीज आप ये छोटी-छोटी बातों पे ध्यान दीजिएगा, पेपर की अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा और अच्छे से पेपर डन कीजिएगा, ठीक है। So all the best for your final exam, take care, God bless you, bye bye.